गुद मॉर्निंग फ्रेंड्स वेलकम टू किसी कुछन आज हमने बनाया है बैगन का भरता जिसे हमने बहुत ही सीम्पल और हीजी तरीकी से बनाया है इसे आप भी बना सकते हैं तो अगर आपको मेरी मेरी अथर परसंद आये तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेस्टन आप तक जा सके तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कि बैगन भरता बनाने के लिए हमने यहां दो बैगन लिया है और इसको माइक्रोवेब में पका लिया आप चाहें तो इसे चुले याग आइस पी पका सकते हैं ज खोड़ी सी मतर और दो रेट चिली जिसको हमने कट कर लिया है मसालों में हमने लिया है एक चमज रेट चिली पाउडर एक चमज कोरियंडर पाउडर एक चमज घरम मसाला हाप टी स्पून टर्मडिक पाउडर हाप टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर हाप टी स्पून चा कि आप चाहिए तो बैगण को वास्त कर सकते हैं कि लेकिन हम ने वास्त नहीं कि आगर आप चूला प्मिट्टी के चूला पर पकाते हैं तो बैगण को प्लिज वास्त कर нельзя अब ने यहां बैगन के चल्ट को उतार लिया है अब हम एक दूसरे बॉल में इसको मैस्क करेंगे आप चाहिए तो इसे हाथ से भी मैस कर सकते हैं यहां से बहुत अच्छी से मैस हो जाता है हम यहां बीच में दिख रहे हैं कि बैगन अंदर से खराब तो नहीं है लेकिन बैगन एक दम से ठीक है खराब नहीं है हमने यहां बैगन को मैस कर लिया है वह हम आगे का प्रोसे सुरू करते हैं सबसे पहले में एक पैन लेंगे उसको गैस पे गरम करेंगे पैन गरम हो चुका अब हम इसमें आट करेंगे तेल हमने यहां दो चमस तेल लिया है अब हम इसमें आट करेंगे जीरा और इसको फ्राइक करेंगे जीरे फ्राइय हो चुका है अब हम इसमें आध़ करेंगे और पांच मिनर्ट तक मेडियम फ्लेमे पर इसको हम फ्राइख करेंगे ओनियन फ्राई हो चुका है अब हम इसमें एड़ करेंगे मटर और ग्रीन चिल्ली इसको भी हम दो से तीन मिलेड तक लो फ्लेम फे फ्राई करेंगे मटर और ओनियन फ्राई हो चुका है अब हम इसमें एड़ करेंगे मसाला साथ ही मम इसमें आइट करेंगे आधा ग्लास पानी इन मसालों को अच्छे से पकाने के लिए मसाला को मेडियम फ्लेम पे ही पकाएंगे और बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे मसालों को हमने रख के पकाया था ताकि छीटा इधर दर नहीं जाया अब हम इसमें एड करेंगे टेमाटर और इसको भी हम मच्छे से मिलाएंगे और इसको लो फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक पकाएंगे टमाटर भी पक चुका है अब हम इसमें एड करेंगे बैगर और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको हम पांच मिनट तक लो फ्लेम पे पकाएंगे अब हम इसमें एड करेंगे नमक नमक हम अपने हाथ से यूज कर रहे हैं आप अपने टेस्ट के कोडिंग नमक डाल सकते हैं हमारा बैगन भरता बन चुका है इसका टेस्ट बढ़ाने के लिए हमने इसमें एड किया एक चमजगी इसको दो मिनट तक हम इसे ही लो फ्लेम पे पकाएंगे साथ हम इसमें एड कर रहे हैं थोड़ी सी कुरियंडर लिफ मेरे पास फ्रोजन कुरियंडर लिफ है आप चाहिए तो फ्रेस कुरियंडर लिफ भी यूज कर सकते हैं तो हमारा वैकन भरता एकदम से रेडी हो गया हम गैस का फ्लेम आफ कर देते हैं और आपको सर्फ करके दिखाते हैं अगर आपको मेरी यह रेस पी पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए लाइक किजिए शेर किजिए और कॉमेंट किजिए देखिए देखनी में लग रहा है ना एकदम सा टेस्टी तो आप चाहें तो इसे अपना फेवरेट रोटी चावल या फिर मुर्मुरे के साथ सर्फ कर सकते हैं ओकी बाए